वेलकम बैक तो गेर हेड ओफिशियल दिस यूर होस्ट चेन शर्मा और आज मैं अपनी गाड़ी को रिव्यू करने वाला हूँ विच इस दी हॉंडा अमेज 2023 वेरियंट है यह और इस कार को मैं लगभग लगभग 8000 किलोमेटर चला चुका हूँ और एक साल से ओन कर रहा हूँ आज मैं आपको इस कार के बारे में प्रोज और कॉंस के डिसक्स करने वाले हैं और कुछ ऐसी चीजे पताने वाला हूँ जो मेरे को पसंद भी आई मेरे को नहीं भी पसंद आई और आपको क्या लगता है कि वो सब चीजे सुनने के बाद आपको ये गाड़ी लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए तो आज की ये वीडियो informative होने वाली है काफी ज्यादा तो पूरे end तक देखना इस वीडियो को और टॉब वेरियंट मैंने क्यों नहीं लिया क्यूंकि वो मेरे को थोड़ा सा ओवर्फ्राइस लग रहा था और उससे पहले मैं डुस्टर चला रहा था और वो डीजल वेरियंट था पर SUV से sedan में shift होने का कुछ reason था because SUV जब हमने initially ली थी तब मैं काफी long drives वगरा करता था हम हिमाचल वगरा या फिर ऐसी जगाओ पर जाधा travel करते तो उसके बाद मेरा वहाँ जाना थोड़ा कम हो गया जिसकी वज़ासे city travel में फिर मेरे को SUV जो है वो बहुत ज्यादा बड़ी और मतलब daily use के लिए वो उतनी ज्यादा बड़ी अगाड़ी लगती नहीं थी तो sedan मेरे को लगा कि ज्यादा better option है और because this is a compact sedan and मैंने budget भी उसी तरीके से बनाया था कि बहुत ज्यादा भी नहीं खर्चना तो मेरे लिए ये गाड़ी काफी ज्यादा fit battery थी options की अगर मैं बात करूँ जब मैं ये card लेने गया था तो मेरे को क्या के options मैंने देखे थे first one was the Hyundai Aura second one was the Maruti Suzuki Desire दोनों में से मेरे को क्या चीज लगी जब मैं Hyundai Aura को देख रहा था तो वहाँ पे मेरे को जो built quality थी ना उस पे थोड़ा सा मतलब ऑल्दो इस प्राइस रेंज में साड़े आठ नौ में उसका top variant मेरे को मिल रहा था मेरे हिसाप से CNG वाला वेरेंट भी साथ ही मिल रहा था तो उस पे CNG मेरे को इसलिए नहीं चाहिए था क्योंकि डिक्की मेरे को space थोड़ी जादा चाहिए थी और built quality जो plastic materials है ना जैसे जो door पे plastic यूज हुए है जो dashboard पे plastic यूज हुए है वो मेरे को Hyundai का काफी cheap लगा जिसकी वज़ा से मैंने उस option को ditch किया देन मेरे पास आया option मारूती का desire का तो desire मेरे को खुद personally actually look wise उतनी ज्यादा अच्छी नहीं लगती और वो ज्यादा मतलब family car से जादा थोड़ी taxi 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 में चलती है तो यह मेरा personal opinion है मतलब मैं आलसा किसी को नहीं कह रहा है यह मेरा personal opinion था जिसकी वज़ा से मेरे को मारूती का थोड़ा सा वो हुआ last option मैंने अपने लिए Honda अमेज रखा था and जब मैं और मेरे father showroom गए थे तो इस गाड़ी में बैठते ही हमको वो एक Honda की मुझे प्रीमियम नेस थी वो कहीं न कहीं महसूस हुई और देखते ही बैठते ही इस गाड़ी को feel करते ही थोड़ा सा यह मेरे को better option लगा बाकी दो से research करते वक्त फिर हमने देखा कि this is a four cylinder car 1200 cc के around इसका engine है four cylinder car है और फिर मैंने इसकी test ride ली and test ride में यह car जो है यह काफी ज्यादा smooth थी ज्यादा प्यारी लगी इसकी drive quality काफी ज्यादा प्यारी लगी तो instantly हमने plan करा और इस car को purchase कर लिया उसके बाद मैं बताऊं कि purchase करने के बाद जो मेरा initial experience रहा वो यह था कि city drive के अंदर तो मेरे को अच्छी लगी यह car ऐसी कोई problem नहीं आई smooth है यह गाड़ी और torque मेरे को काफी अच्छा मिल जाता है in fact मतलब जब मैं इस car को चलातो जो मेरे को personally अच्छा लगता है वो यह है कि third gear पर जैसे मैं low speeds पर चल रहा हूं तो मैं एकदम से उठा तो गाड़ी उठ जाती है यह चीज मेरे को इस car की काफ otherwise औरा से मेरे को बहुत उपर की यह car लगी तो जिसकी वज़ा से as I said कि मैंने इस car को चूस किया उसके बाद मेरे पास इसके अंदर CNG option नहीं मिल रहा था actually और CNG वैसे चाहिए भी नहीं था petrol वेरियंट ही है यह petrol में ही आती है diesel भी नहीं आती तो मैं बताओं इसके average के बारे में अगर तो initially without first service मैंना first service से पहले मेरे को इसके अंदर approximately starting starting में 11-12 की average मिल रही थी and जो salesman था उसने भी बोला था कि sir आपको city के अंदर 13-14 की average maximum मिल जाएगी तो initially मेरे को 12-13 की average मिल रही थी which was quite okay because petrol car इतना ही देती है और hybrid भी नहीं है अभी तक Amaze Honda के अंदर तो वो एक option हमार पास city के अंदर है लेकिन Amaze के अंदर नहीं है अभी इसके बाद मैंने जब first service हो गई एरा 14 तक की average मिल जाती है एक दो की average बढ़ी है तो city के अंदर में average बहुत जादा expect कर भी नहीं रहा because bumper to bumper traffic होता है दिल्ली में हम रहते है गर्मियों में AC चल रहा है तो आपको average car कोई भी हो उतनी जादा आपको देगी ही नहीं सबसे पहली बात तो है ये servicing की अगर मैं बात करूँ मैंने भी recently इस car को service करवाय था which costed me approximately 2800 रुपीज जिसके अंदर मेरा oil change हुआ था थोड़े बहुत filters वगेरा change हुए थे इसके अंदर labor cost नहीं थी तो labor cost के बिना मेरे को 27-2800 रुपे cost करा and 2800 के उपर अगर मैं labor cost add करूँगा तो वो approximately 3-4,000 अगर जब labor cost लग जाएगी तो 7,000 के रौंड ये चार्ज करेगा आपको टोटल जो service आपकी paid service होगी actual फैली service मेरी 500 और 1000 की थी जिसमें कुछ भी नहीं था 1000 और 5000 की थी actually not 500 जिस पे just general check-up के लिए car गई थी और उन्होंने generally पूछा था कि आपको कोई problem तो नहीं आ रही तो मेरे को as such कोई भी car के अंदर problem नहीं थी और उसके बाद फिर मेरी paid service होई है अब शुरू करते है pros and cons है तो यह तो मैंने आपको मोटा मोटा सारी चीज़े बता दी pros की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो सबसे पहले मेरे को जो चीज अच्छी लगी इन तीन cars में से मैं comparison कर रहा हूँ तो वो था इसका design basically सामने से यह car दिखने में काफी ज़्यादा aggressive लग रही है और थोड़ी सी मेरे को यंग्स्टर वाली इसने feel दी इस car ने कार का जो overall designing pattern है straight lines में यह car build है तो आप देखोगे भी अगर इसको तो दिखने में यह काफी ज़्यादा प्यारी लगती है और road के ओपर actually इसका एक presence create होता है तो performance में एक चीज जो मेरे को बहुत अच्छे लगी वो यह है कि low speed में high gearing में यह car को मेरे कंदर जादा gearing change करने की मेरे को ज़ुरत नहीं पड़ती जो कि मेरे लिए बहुत जादा convenient हो जाता है तो city riding में यह especially है कोई भी करेगा कोई भी इस car को city में drive करेगा तो यह मेरे को benefit लगा इस car का जो की जरूरी भी है कहीं ना कहीं third is the interior obviously इसका जो dash वगरा है यह दिखने में actually Honda की जितनी भी car से ही आपको executive class में आपको देखने को मिलेंगी और Amaze का भी बहुत ज़्यादा fancy नहीं है बहुत ज़्यादा feature इस वाले variant के अंदर तो ही नहीं और Amaze के top variant में भी बहुत ज़्यादा नहीं है उसमें आपको मतलब जो मैं feature का अगर describe करूं तो center में आपको पूरा digital console मिल जाएगा और मैं personally कुछ ऐसा बहुत ज़्यादा शौक रखता नहीं उस चीज का rare में cameras वगरा आ जाते है पर इतनी छोटी car में मेरे को personally as a driver मेरे को उस चीज की feel नहीं ह लगता है कि एक चीज बहुत अच्छी है इसकी कि इसका जो अपना वो है ना light cut through है वो बहुत ज्यादा प्यार है मतलब halogen होने के बाद भी बहुत अच्छी night में इसकी visibility मिलती है जो मेरे को बहुत जादा impress करा उस चीज ने तो मेरे को personally जहूरत नहीं पड़ी इसकी मैंने test test ride भी ली थी तो test ride लेते वक्त भी जब मैंने जो बंदा आया था guard लेकर आया था वो top variant लेकर आया था पर मेरे को halogen देखना था उस टाइम पर ही मैंने चेक किया था और throw बहुत प्यार है इसका तो मेरे को यह चीज काफी अच्छी लगी बाकी मैं बताऊं तो overall मतलब जितना आप spend कर रहे हो उस हिसाब से this is quite okay मतलब मैं यह नहीं बोलूँगा आज के टाइम पर तो market में बहुत सारे option आ चुके है और यह लोग की personal choice होती है because market is more lean towards the you know SUVs तो basically हम compact SUV भी लोग आज़कल ज्यादा लेना पसंद कर रहे है टाटा पंच है और मारूती की फ्रॉंग्स है बट मेरे को design wise थोड़ा सा मैं sedan की तरफ inclined हो तो इसलिए मेरे को यह ज्यादा पसंद आई hatch pack में मैं इसलिए जाया चाहता था क्योंकि मेरे को boot space चाहिए था तो इस car का boot space मेरे को काफी ज्यादा बढ़िया लगा जिसकी वज़ा से भी मैंने चीज शायद improve हो सकती है मैं इसके साथ long tour मार चुका हूँ मैं इसको हिमाचल लेकर जा चुका हूँ तो highway पे high speed के अंदर कार में काफी noise आती है तो वो मेरे को लगा बहार की noise बहुत ज्यादा है इस car के अंदर after 100 110 कार के अंदर बहुत noise आती है उसके लिए again मतलब अगर Honda इसकी damping थोड़ी सी और improve कर देता या फिर अगर आप लेने के बाद चाहते हो तो आप aftermarket damping करवा सकते हो second thing is मैं इसको थोड़ी सी top speed भी देखना चाह रहा था although this car is limited to 150 km वहाँ पे इस car की stability उतनी ज्यादा नहीं है this car is stable at 110 120 130 तक भी यह stable है 130 cross होते ही car का पता लग रहा था कि भाई यह बहुत ज्यादा stable नहीं रहने वाली यह गाड़ी तो मेरको safe सा feel नहीं हो रहा था although ऐसा भी नहीं था कि car out of control है but stability नहीं लगी मेरको top speed पे third thing जो improve हो सकती है that is यह audio point of view से है कि इसके अंदर जो system दे रखा है top variant में भी यह जो भी है normal variant में भी यह आपका जो system है इसकी sound quality बहुत अच्छी नहीं है यह Honda की मैंने यह गाड़ियों में देखा है कि sound quality थोड़ी सी improve होनी चाहिए अच्छे system लगा के नहीं देता वाई Honda तो इंजल अच्छे देता है system लगा के देगा उसके लिए आपको obviously aftermarket जो भी आप accessory देखना चाहते हो आपको choose करनी ही पड़ेगी उसके बाद अगर आप car select कर रहे हो कि आप आपको पांच लोगों के लिए अगर चाहिए तो this is not a five sitter exactly तो अगर आपके family में healthy लोग है और पांच चार से उपर है तो ये कार तो आपके लिए definitely नहीं है क्योंकि पीछे seat पे आपको फिर बैठने में तोड़ी सी problem होगी ये तो एक part हो गया लेकिन अगर मैं seats की बात करू तो seats बहुत ज्यादा comfortable है bucket seats के अंदर आपको मिलती है long ride करते वक ना जब मैं इसके साथ जा रहा था हिमाचल बगार जा रहा था तो मैं fatigue feel नहीं हुआ इस car ने मेरे को बिलकुल भी ऐसा feel नहीं कर रहा है कि भाई तो जबरदस्ती चला रहा है और मैंने बहुत ज़ादा brakes भी नहीं लिए जो कि मेरे को बहुत अच्छी चीज लगी तो duster obviously एक SUV थी but because SUVs are not known for comfort sedans are known for their comfortability तो उसके अंदर भी जो seats थी मैंने कुछ aftermarket जादा कुछ करवाता नहीं हूँ मेरे कुस तरीके का शौक नहीं है इसके अंदर भी seats लगी हुई है यह मैंने जो अभी लगवाई है तो it looks nice तो यह इसके अंदर comfort काफी जादा अच्छा आजाता है duster के अंदर वो वाला comfort नहीं था बठाए है कि SUV के अपने कुछ फायदे होते हैं वो मैंने पहले ही sense करा जैसे ही मैं इस कार को highway पे लेके गया वहाँ पे जो stability होती है वो duster और इसमें तो ख़र जमीन आसमान का फरक होना ही था उसके लिए मैं कुछ क्या भी नहीं रहा बठाए है यह मेरा complete एक मतलब जो मेरे end से मेरे को लगा कि इस कार के अंदर pros and cons है और कुछ improvement जो हो सकती है Honda की तरफ से वो मैंने आपको बता दी तो this was the complete ownership review of the Honda Amaze और yeah that's it and we'll meet you in our next video with another motorcycle or car till then stay tuned